जय हिंद दोस्तों, आज सही मायने में indian air force ने चीन को हिला दिया है, बल्कि साबित करके दिखाया कि चीन को हराने के लिए भारत के पास भी ऐसे हथियार मौजूद है जो बिना जीपीएस के भी चीन में सटीक जगह हमला करने में सक्षम है। और ऐसी टेक्नोलॉजी बहुत कम देशों के पास है जिनके हथियार बिना जीपीएस के भी अपने टारगेट को हिट करने की क्षमता रखते हैं। और आज ऐसे ही एक हथियार का भारतीय वायुसेना ने परीक्षण किया है, जिसे देख चीन यूएनएससी का दरवाजा जरूर खटखटाएगा, क्योंकि भारत की ये मिसाइल उसके जान पर भी बना सकती है। इसीलिए पूरी खबर को समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें और लगे हाथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, बात हो रही है इजराइल की extended stand off range air to surface missile crystal maze two की। वैसे आप में से बहुत से लोगों ने यह नाम पहली बार सुना होगा, लेकिन भारत की वायुसेना लंबे समय से इजराइल की ये क्रूज मिसाइल इस्तेमाल करती आ रही है और आज इसी मिसाइल के लेटेस्ट वर्जन का टेस्ट किया गया, जिसे क्रिस्टल मेज टू बताई जा रही है और इसकी खूबियां ही चीन को पानी पीने पे मजबूर कर देंगी। तो लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय वायुसेना ने अंडमान द्वीप समूह में हवा से जमीन पर मार करने वाली क्रिस्टल मेज टू मिसाइल का सफल परीक्षण किया, जो कि 250 किलोमीटर से अधिक दूर खड़े लक्ष्य को मार गिरा सकती है। इस मिसाइल को खासकर दुश्मन के long range radars, air defence system और हाई वैल्यू डिफेंस एसेट्स को नष्ट करने के लिए डिजाइन की है। जहां भारत में इसे क्रिस्टल मेज कहते हैं, तो इजराइल में इसे रॉक्स कहा जाता है, यानी भूल भुलैया वाली मिसाइल। तो इस भूल भुलैया वाली मिसाइल को सुखोई जेट से दागी गई, जिसने अपने निर्धारित लक्ष्य को बड़ी सटीकता से हिट किया। अब चूंकि इजरायली तकनीक पर बनी है तो शक की कोई गुंजाइश ही नहीं। इस मिसाइल की सबसे बड़ी खासियत, जो कि मैंने शुरुआत में ही कहा था कि चीन इस मिसाइल के टेस्ट को देख यूएन जरूर जाएगा, तो खासियत ये है कि ये मिसाइल बिना जीपीएस के भी चीन में मौजूद किसी भी टारगेट को हिट कर सकती है। आप सभी को पता होगा कि चीन में जीपीएस काम नहीं करता। चीन का अपना खुद का मैप है, जिसे बाइडू मैप भी कहा जाता है, जिस वजह से जो भी मिसाइल्स अमेरिकी जीपीएस से ले से वो चीन में सही जगह पर जाकर फटेंगी ही, ये कह नहीं सकते। लेकिन इजराइल की crystal maze non GPS system पर भी काम करती है, तो ये चीनी टारगेट्स को बड़ी आसानी से ध्वस्त कर सकती है, ठीक ब्रह्मोस की तरह, जिसमें भारत का अपना खुद का नाविक नेविगेशन सिस्टम लगाए। इस मिसाइल की और एक खासियत यह है कि दुश्मन के बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम को भी आसानी से चकमा दे सकती है। साथ ही इसमें लगे वॉरहेड को बीच हवा में ही ब्लास्ट करने के लिए भी इसे डिजाइन की गई है, जिससे कि ये मिसाइल दो गुना ज्यादा नुकसान कर देती है। एयरफोर्स के मुताबिक crystal maze deep strike missions के लिए एक बढ़िया वेपन पैकेज है। यही कारण है कि भारतीय सेना इसे सालों से इस्तेमाल करती आ रही है। और अब ये भी कहा जा रहा है कि इसके अगले संस्करण को मेड इन इंडिया के तहत भारत में ही बनाए जाएंगे, जिनकी रेंज 500 किलोमीटर तक हो सकती है। जय हिंद।